नमस्कार, मैं Kajal Bhivgade from MNS news live. भंडारा जिले के साकोली वन क्षेत्र अधिकारियों की मनमानी, यहाँ कार्यरत मजदूरों का आर्थिक शोषण। MNS news को मिली खबर के अनुसार साकोली वन क्षेत्र के तहत आने वाली यह यह क्षेत्र किन्ही में स्टेट कैंपा योजना के तहत रोपण करने हेतु 15 हेक्टेयर क्षेत्र में करीब सोलह हजार छह सौ पैंसठ खड्डे मजदूरों के हाथों से खुदवाए गए, लेकिन आरोप यह है कि सरकारी नियमों के अनुसार मजदूरों को उनकी मजदूरी नहीं दी गई। राउंड ऑफिसर ढोटे के साथ उनके कर्मचारियों का यहाँ मनमानी से कारोबार चल रहा है।
मजदूरों को गड्ढे खुदाई की सरकारी रेट के रेट न देते हुए केवल अठारह रुपए गड्ढे के हिसाब से पैसे कुल अट्ठावन मजदूरों को बैंक खाते में जमा किए गए। सामाजिक कार्यकर्ता दिलीप उंदीरखेड़े की को इसकी जानकारी मिलते ही उन्होंने शिकायत की तो कुछ पैसे बैंक खाते में जमा न करते हुए नगद पहुंचा के दिए गए, जबकि कोई भी नगद व्यवहार करने की इजाजत नहीं है। राउंड ऑफिसर धोटे के साथ भी कर्मचारी यहाँ के लोगों के साथ मनमानी करते हैं। अनियमित काम करके बड़ा घोटाला यहाँ शुरू होने की जानकारी मिली। MNS news ने इस वन विभाग में हो रही बड़ी घटना का पर्दाफाश करते हुए इस प्रत्यक्ष घटना स्थान पर जाकर जांच पड़ताल शुरू की तो मजदूरों आर्थिक शोषण सामने आया है। राउंड ऑफिसर डोटे को पूछताछ करने पर उनके गुण सामने आते हैं। अधिकारी गलत जानकारी देकर घोटाले पर पर्दा डालने की कोशिश कर रहे थे।
आइए देखते हैं हमारे भंडारा ब्यूरो के चीफ निशांत लांजेवार की स्पेशल रिपोर्ट।
अभी हम साकोली तहसील के ग्राम किनी में यहाँ पर खड़े हैं। यहाँ पर राज्य सरकार की ओर से फॉरेस्ट विभाग के मतलब भंडारा वन विभाग की ओर से साकोली वन क्षेत्र, सहवन क्षेत्र साकोली नियत क्षेत्र किनी, यहाँ पर जो खड्डे खुदाई का मतलब अभी जो बारिश के दिनों में रोपण करने जा रहे हैं, लेकिन वो रोपण के लिए खड्डे खोदे गए यहाँ पर। आ, स्टेट कैंपा के तहत रोपण कार्य 2018-19 से आप बोर्ड पर देख सकते हैं। और कक्ष क्रमांक एक सौ सत्तावन सह वन विभाग किनी रोपण क्षेत्र इसका है पंद्रह हेक्टेयर और तीन मीटर बाय तीन मीटर के डिस्टेंस है और खड्डे का यहाँ पर प्रणाम भी दिया हुआ और एक कुल मिलाकर सोलह हज़ार छः सौ पैंसठ खड्डे यहाँ पर खुदाई की गई। यहाँ पर अभी बारिश होते बराबर यहाँ पर नए मतलब रोप लगाए जाएंगे फॉरेस्ट विभाग की तरफ से। योजना का नाम है स्टेट कैंप अंतर्गत रोपण काम दो हज़ार अठारह उन्नीस। ये महत्वपूर्ण काम फॉरेस्ट विभाग की तरफ से किया जा रहा है, लेकिन ये महत्वपूर्ण काम करते समय मजदूरों का शोषण किया गया है। मजदूरों का शोषण इसलिए किया गया है कि एस्टीमेट के हिसाब से मजदूरों को पैसा नहीं दिया गया। बताया गया है कि यहाँ कुल अट्ठावन मजदूर काम करते थे, लेकिन अट्ठावन मजदूरों को जो नियम के अनुसार उनको जो आ, पैसा मिलना चाहिए था वो पैसा नहीं मिला। शुरुआत में आ, कुछ मजदूरों ने बताया कि कुछ उनको पंद्रह रुपया, उसके बाद में अठारह रुपया, और उसके बाद में शिकायत करने के बाद में, खास करके उसकी इस काम की शिकायत करने के बाद में इन कैश मतलब नगद स्वरूप में भी बाद में पैसा ला के दिया। मतलब इसका पूरा जो व्यवहार हुआ चुका है उस व्यवहार के अंदर कहीं ना कहीं लाखों रुपए का घपला किया गया, घोटाला किया गया, ये स्पष्ट रूप से दिखता है। इस काम पर हमारे साथ में कुछ मजदूर जो है, जो जिन्होंने काम किया, जिनको जिनकी शिकायत है, जिनको पैसा नहीं मिला, ऐसे कुछ मजदूर भी हमारे साथ में यहाँ पर उपस्थित है। आइए हम उनसे बात करते हैं और उनकी हकीकत पूछते हैं। आपका नाम बताइए और क्या हुआ आपके साथ में?
शिवराम मनसरम पटले.
आप भी इस काम पर थे?
हो.
आपने कितने खड्डे खोदे?
तीन सौ सतरा.
आपको क्या हिसाब से पैसे मिले?
पहिले प अठराच्या भावानं दिला.
अच्छा, पहले अठारह के हिसाब से दिए,
हो ना आता त्या अर्जी बादमध्ये मला पाचशे नव्वद दिला.
नकदी आणून दिला।
नगदी घरी आणून दिला.
अच्छा
आणि आमच्या याच्या सुनाला साडेसहाशे रुपये दिला.
अच्छा, मतलब आपके खाते में जमा नहीं किया?
नाही पहिले खात्यामध्ये जमा झाले.
अच्छा, अठारह रुपये के हिसाब से खाते में जमा हुए और उसके बाद में फिर अभी जो नगद नगद में ला के दिए।
हो पहिले. हां ते घरी आणून हां खैर वाचराही घरी आणून दिला.
अच्छा, क्या किसने ला के दिए?
वगारे उकाराचा वगारे खैर वाचारे.
अच्छा, आपका नाम क्या है?
पुनात्री मरसकोले।
आपके साथ क्या हुआ?
अठारह रुपये गड्ढा लगा।
अठारह रुपये गड्ढा लगा है।
हाँ।
और आपको पता है कितना रुपये सरकारी नियम के अनुसार कितना पैसा मिलना चाहिए?
सरकारी नियम से हिसाब से तीस रुपये गड्ढा ऐसा बोल रहा था साहब लोग।
अच्छा
तो मैंने हिसाब लगाया तो एक से इक्यावन गड्ढे मेरे थे, लेकिन मेरे अकाउंट में पच्चीस सौ रुपये जमा हो गए और मेरे घर में सात सौ रुपये ला कर दिया वगारे साहब ने।
अच्छा, हाँ, अच्छा, अभी मतलब और जो जो अठारह रुपये के हिसाब से जो पैसे मिले वो पूरे मिले
हो, अकाउंट में।
और अच्छा अकाउंट में मिले, और छः सौ रुपये जो अभी जो दिए वो नगद ला के दिए?
हाँ। नगद ला के दिए कैश घर में।
अच्छा अच्छा, मतलब आपको क्या लगता है कि इस काम में कुछ गलत हो गए?
गलत हो गए ना?
अच्छा, मतलब आपके हिसाब से जो मेहनत आपने जो किया वो मेहनत के हिसाब से पैसे नहीं मिले।
नहीं मिले।
आपका क्या नाम है?
आकाश भारत जी उंदरवाड़े।
आप भी इसमें काम करते थे? कितने गड्ढे खोदे आपने?
हाँ हाँ। मैंने पाँच सौ से ज़्यादा खोदे।
जी, क्या हुआ फिर आपके साथ में?
हाँ। प आधी अठारह रुपये गड्ढे के जैसे पैसे दिए अकाउंट में और अभी चार पाँच दिन के पहले तीन म्हणजे चार रुपये काही पैसे से लाके दिए तीन तीन हज़ार म्हणजे दो हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये।
जी, अच्छा, कैश में ला के दिए, वो अकाउंट में जमा नहीं किए, ऐसा क्यों किए?
हाँ कैश। वो अकाउंट में जमा नहीं किए। ऐसा क्योंकि अभी पता नहीं वो उसने कम कंप्लेंट डाले और उसके बाद उसने क्या किया अभी पता नहीं।
अच्छा अच्छा,
वो कंप्लेंट डालने के बाद ही वो ऐसे हुए।
नगद में ला के दिए।
हाँ नगद में ला के दिए।
आपका नाम क्या है जी?
सचिन चरणदास साखरे।
जी, आपने भी गड्ढे खोदे यहाँ पर?
हाँ, यहाँ पे घर गड्ढे खोदे लगभग जोड़ी में छः सौ गड्ढे खोदे।
अच्छा,
तो छः सौ गड्ढे पहले अपने अठारह रुपये के हिसाब से दिए।
हम्म, अच्छा।
बाद में ये अपने दिलीप जी उंदरवाड़े इस इन्होंने फिर कोशिश की थोड़ी सी कि खड्डे बराबर मतलब ये रेट बराबर नहीं है करके उन्होंने अपनी कंप्लेंट दी।
हम्म, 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 अच्छा।
उसके पश्चात फिर उसने हमारे को उधर बुलाए थे और बोल रहे थे कि कैसा कैसा मतलब ऐसे।
हम्म,
तो हमने बोले सभी को दे दो, हम जितने लोग गए थे वहाँ पे उसको मत दे दो, ऐसे बोले थे।
हम्म। मतलब जितने लोगों ने अभी अपनी कंप्लेंट की, की थी, साइन की थी, उतने लोगों को आपको वापस में बुलाया, आपके ऊपर दबाव डाले, है ना?
हाँ। हाँ सर। हाँ जी।
आपके ऊपर दबाव डाल कर आपको, आपको मतलब साइन लेने की कोशिश की और पैसे ले जाने की बात की, लेकिन आपने मना कर दिया।
साइन हाँ जी। मना क्योंकि हम दो चार आदमी लेके आएंगे आए रहे थे तो बाकी आदमी को नहीं मिलते ना।
आपने क्यों मना किया? अच्छा, मतलब जिन्होंने जिन्होंने कंप्लेंट किया है, साइन थी कंप्लेंट पर, सिर्फ उसको बुलाकर जो पैसे दे रहे ज़्यादा के, डर के मारे, है ना?
हाँ। हाँ जी।
उनको लगता है कि अभी अपना सब ये, अ, घोटाला सामने आ जाएगा, ऐसा है ना?
हाँ सर। हाँ जी।
इसलिए आपने पैसा मना कर दिया।
मना कर दिए बाद में।
आपका नाम भाई साहब?
सतीश उंदीरवाडे.
जी।
पाचशे गड्डे खोदलेले आहेत इथं आणि मला अठराच्या भावानं पैसे मिळाले आहेत.
जी।
आता वऱ्याचे काही पैसे मिळालेले नाही आहेत.
हम्म, हम्म। अच्छा, और ऊपर के पैसे भी नहीं मिले, मतलब केवल अठारह के हिसाब से पैसे मिले।
नहीं मिले. अठारह के हिसाब से बैंक में जमा हो गए थे और पाँच छः गड्ढे हमारे जोड़ी पे.
अच्छा अच्छा अच्छा, ये आपको बाकी के पैसे क्यों नहीं दे रहे?
मालूम नहीं, मैं गाँव गया था, इसी वजह से होंगे.
अच्छा, और अभी जो अगर पैसे मिले तो आप लोगे?
नहीं,
क्योंकि क्या है कि वो अच्छा हिसाब से पैसे लोगे, क्योंकि नियम के अनुसार सरकार बोलता है कि आ, सारे के सारे पैसे अकाउंट में जमा होना चाहिए, लेकिन ये अकाउंट में पैसा जमा, अकाउंट में पैसे जमा न करते हुए आपको कैश में ला के दे रहे बाकी का पैसा।
हिसाब से लूँगा मैं पैसे. हाँ. हाँ. हाँ, तो अकाउंट में होना चाहिए ना.
इसका मतलब कहीं ना कहीं गोलमाल दिखता है इसमें, है ना?
हाँ, गोलमाल दिखता है. हम तो बैंक में लेंगे जितना पैसा उतना.
अच्छा, ये सारा कौन काम कर रहा है वहाँ पे? कोई, कोई, कौन, कोई ऑफिसर?
ये अभी मालूम नहीं कौन सा है तो ऑफिसर.
ये राउंड ऑफिसर कौन है यहाँ पर?
ये ठोटे कुछ तो भी है और एक आर्यकर कुछ तो भी है.
अच्छा अच्छा अच्छा, दीदी आप आइए इधर। आपका नाम क्या है?
सुरेखा राजेंद्र वलथरे.
आप भी इस, अ, का, काम पर थे?
हो.
अच्छा, कितने घंटे खोदे आपने?
पता नाही पण हो तीनशेच्या जवळपास.
जोडीवर सांगा.
अच्छा, आ, फिर कि-, कितने पैसे मिले आपको?
सहा हजार आठशे.
छः हज़ार आठ सौ मिले। और ये ब-, खाते में जमा हो गए थे? और उसके
हो न मग घरी आणून दिला सोळाशे.
अच्छा
तर मग म्हणला च कोणी साहेब येतील तर पूर्ण झाले असे म्हणजाल म्हणला. तर हो म्हणलो.
अच्छा अच्छा, मतलब किसी ने पूछा कि पूरे पैसे मिले क्या, तो हाँ बोल देने का।
हो.
अच्छा, आपने जो साइन वगैरह लिया उन्होंने, उसमें कुछ अमाउंट वगैरह लिखा था?
हो साईन नाही काहीच नाही.
कुछ भी नहीं लिखा था?
नाही.
कितने पैसे दिए कुछ नहीं, सिर्फ नाम के सामने साइन ले लिया।
नाही. हां दोघाचीही साईन लिही.
अच्छा, उसके ऊपर, अच्छा, उसके ऊपर कुछ लिखा था कि इसको पैसे दे रहे कि क्या दे रहे करके, ऐसा कुछ भी नहीं लिखा था और खाली पैसे दे के चले गए।
नाही. नाही नाही नाही. नाही नाही. हो.
अच्छा, भाई साहब आपका नाम?
विजय मेश्राम.
आप भी इस काम पर थे?
हो.
जी, क्या हुआ आपके साथ में?
तीन सौ गड्ड्याचे पैसे मिळाले.
जी,
पाच हजार चारशे रुपये.
हाँ हाँ, ये अकाउंट में जमा हो गए थे?
मग हा मग बाराशे रुपये आणून दिला.
अच्छा, बारह सौ रुपये बाद में ला के दिए। ये बारह सौ रुपये कैसे क्या मिले आपको?
कंप्लेट डाले ना.
अच्छा, मतलब आपने जो कंप्लेंट डाली थी कि पैसे कम मिले हमको, नियम के अनुसार हिसाब से पैसा होना चाहिए, नियम के हिसाब से पैसा होना चाहिए, अगर पैसे नहीं मिले तो पैसे नहीं उठाएंगे।
हाँ, उसके बाद मिले हाँ. हाँ.
तो कंप्लेंट जमा होने के बाद में फिर कैश में ला के दिए, वो तो बैंक के खाते में जमा होना चाहिए था,
हाँ. नहीं हुआ.
ऐसा क्यों नहीं किया?
पता नहीं.
मतलब ऐसा अधिकारी को लगा होगा कि अभी अपने ऊपर आने वाली बात है, इसलिए शायद कंप्लेंट करने के बाद में आपको समझा बुझाने के लिए मतलब ला के दिया, ऐसा ही है ना?
हाँ. हाँ. हाँ.
तो ये तो हमारे साथ में यहाँ पर काम करने वाले हमारे जो मजदूर भाई थे कि जिन्होंने काम किया, मेहनत किया, कोशिश की और यहाँ पर वाकई में जो एस्टिमेट के हिसाब से उनको पैसा मिलना चाहिए तो वो पैसा नहीं मिला। हमारे सामाजिक कार्यकर्ता यहाँ पर जो है दिलीप जी उंदीरवाड़े, इन्होंने इसकी शिकायत की और इन्होंने आइए, इन्होंने उंदीरवाड़े जी ने शिकायत की कि हमारे यहाँ के जो मजदूर इतने कड़ी धूप में मेहनत करते हैं और इनको सही मायने में सरकार के नियमों के अनुसार एस्टिमेट एस्टिमेट के अनुसार पैसा मिलना चाहिए, लेकिन पैसे नहीं मिले। एक सामाजिक कार्यकर्ता के दायित्व निभाते हुए दिलीप जी उंदीरवाड़े इन्होंने कंप्लेंट की और कंप्लेंट का क्या फ़ायदा हुआ, आइए इनसे पूछते हैं। दिलीप जी मुझे बताइए, आपको ऐसा क्यों लगा कि मतलब ये कंप्लेंट करना चाहिए?
देखो, आज से इसके पहले भी मैंने कई बार फॉरेस्ट के काम में आया था और इसका मुझे मालूम चला कि हर गांव में कुछ कुछ गांव में चौबीस रुपये तिरपन तिरपन पैसे के खड्डे के हिसाब से दे रहे थे, ये मुझे पता चला।
जी। हम्म,
तो पर फिर गांव में के लोगों को कुछ काम जो काम कर रहे थे उसको पूछा कि कितने रुपए खड्डा दिया, तो उन्होंने बोला कि अठारह रुपये।
हम्म,
तो, तो इनका तो रेट बोला चौबीस रुपये तिरपन पैसे है और अठारह रुपये क्यों, ऐसा मेरे ध्यान में आया।
हम्म, हम्म,
फिर वो मैंने सभी को जो जो काम पे थे उनको बोला कि तुम जो पाँच दस लोग सिग्नेचर ला के दो मुझे, मैं ये पूछना चाहता हूँ फॉरेस्ट वाले को।
हम्म,
तो फिर मैंने उसको निवेदन दिया कि बोला अपने लेखी में, तो उसने मैं चौबीस या पच्चीस को पच्चीस मई को निवेदन दिया।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो फिर उसको लगा होगा कि ये कुछ ना कुछ अपने ऊपर लाएगा, तो उन्होंने मजदूर के साथ बातचीत करके यानी उसको हिरासत में लेके
हम्म। ये ये किसने किसने किया, मतलब कोई कौन ऑफिसर है, किसका नाम क्या है?
आ, वो ढोटे ढोटे है ढोटे है और आरीकर या राउंड ऑफिसर है।
धोटे। अच्छा, धोटे कौन राउंड ऑफिसर है? जी।
उसको लगा होगा कि ये मजदूर के हिसाब मजदूर को कुछ ना कुछ भड़काएगा, ऐसा भी बोले उन्होंने, ऐसा आपस में बात किया एक बार तो।
हम्म, हम्म,
तो फिर उन्होंने मजदूरों को बुलाया और बोले मैं बाकी वाले पैसे देता हूँ, तो भी उनको दिया। मैं मैं बाहर था, फिर वहाँ से आया और पूछा तो बोले कुछ पैसे दिए बोले, तो वो भी चौबीस रुपये तिरपन के हिसाब से नहीं दिए, ये मालूम चला।
अच्छा, ये सरकारी नियम मतलब चौबीस रुपये तिरपन पैसे का है।
हाँ, सौ का सरकारी नियम चौबीस रुपये तिरपन पैसे का है, ऐसा मुझे मालूम था।
तो आपने शिकायत करने के बाद में जब ये खबर फैली तो उसके बाद में फिर उन्होंने कैश में पैसे ला के दिया।
हाँ, कैश में पैसे दिए।
ये कैश में पैसे देना क्या उचित है?
उचित नहीं है, कैश में पैसा देना उचित नहीं है। उसका जो बैंक अकाउंट है उसमें जमा करने को होना था।
तो मतलब ये कैश में देने का मतलब, मतलब क्या वजह क्या है?
यानी वो कुछ ना कुछ भ्रष्टाचारी का हिसाब है।
अच्छा,
पहले उन्होंने किया और अब वो छुप जाएगा, इस वजह को इससे उन्होंने किया हुआ है।
आपको लगता है इस काम में कुछ भ्रष्टाचार हुआ है?
बिल्कुल दिख रहा है ना कि उन्होंने अगर ये हम रिपोर्ट करने के बाद यानी उन्होंने लाके क्यों दिया, फिर उनमें कोई ये नहीं थी और उसमें खोट नहीं थी, तो फिर लाके क्यों दिया?
अच्छा।
लाके दिया और बोले कि मैं उस अपना राउंड ऑफिस के साथ से फ़ोन से कांटेक्ट किया तो बोले वो कुछ तो भी बढ़त आई बोले।
अच्छा,
तो अभी बढ़त क्यों आई, मैं ऐसा उसको पूछा तो बोले अभी आए, बोले आपको क्या बताऊँ, बोले थोड़ा उलट सुलट बात उन्होंने बताया।
अच्छा, तो ये थे हमारे दिलीप जी उंदीरवाड़े जिन्होंने शिकायत की थी। इस काम में वाकई में जिस तरह से मजदूरों को मजदूरी दी गई है और उसके बाद में शिकायत करने के बाद में जो एक्स्ट्रा पैसा जो कैश में ला के दिए, इस दोनों के इसे अगर देखा जाए मतलब यहाँ पर काफ़ी रुपयों का भ्रष्टाचार किया गया। फॉरेस्ट विभाग साकोली वैसे भी बड़ी चर्चा में है, लेकिन आर ओ जो धोटी जी है इनके मनमानी कारोबार कारोबार यहाँ पर चल रहा है और मनमानी कारोबार के हिसाब से मजदूरों को एक गुलामगिरी के नाते वो मतलब उनकी तरफ से काम करवाते हैं और कम पैसे देकर अपनी मनमानी चला रहे हैं। यहाँ पर काफ़ी रुपयों का भ्रष्टाचार हुआ, लाखों रुपए का भ्रष्टाचार हुआ है। क्या वन विभाग के वरिष्ठ अधिकारी इसकी जांच करेंगे? क्या इसकी जांच करने के बाद में यहाँ के जो आर ओ जो है धोटे जी, क्या उनके ऊपर कानूनी कार्रवाई की जाएगी? ये सवाल यहाँ पर खड़ा होता है। मैं Nishad Lanjewar, MNS news, Bhandara. किने के कंपार्टमेंट में आपके ऊपर जो एलिगेशन लगाया गया कि वहाँ अठारह रुपए के हिसाब से पेमेंट दिया गया लोगों को, सरकारी नियम के अनुसार पैसे नहीं दिए गए, आपका क्या कहना है?
सब पूरा दे दिया, गवर्नमेंट पेमेंट कर दिया वाउचर के हिसाब से।
आपने पहले अपने अठारह रुपया बैंक अकाउंट के माध्यम से जमा किए, लेकिन ऊपर के जो ऊपर के पैसे आपने कैश में कुछ लोगों को पहुंचा के दे रहे हो।
नहीं, रोजी के हिसाब से, रोजी के हिसाब से दिया, उनके पास अकाउंट में डाल दिया।
कितना रोजी था सरकार के नियम के अनुसार?
तीन से चौबीस रुपया रोजी है।
तीन सौ चौबीस रुपये रोजी है, लेकिन आपने वो गड्ढे के हिसाब से दिए, कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से दिए, गड्ढे के हिसाब अठारह रुपये पहले बताया आपने, अभी आपने और चार रुपये पहुंचा के दिया, तीन सौ।
हाँ, नहीं, गड्ढे से नहीं दिए, कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट नहीं, कोई नहीं बताया, कुछ भी नहीं पहुंचा है। नहीं, हाँ, तीन सौ रुपये कुछ पैसे।
सरकारी नियम कितना है? तीन सौ रुपया कुछ पैसे के हिसाब से आपने दिया।
हाँ, तीन सौ रुपये
कितने मजदूर थे?
हमारे पास तो कम से कम डेढ़ सौ के करीब करीब लेबर थे।
डेढ़ सौ लेबर थे।
हाँ।
कुल मिलाकर कितने रुपए का एस्टिमेट था? कितने खड्डे खोदे गए उसमें?
अभी इतना उसने ग्यारह सौ अपना सोलह सौ करीब सोलह हज़ार कुछ है।
सोलह हज़ार कुछ खड्डे। कितने हेक्टर का क्षेत्र है?
सत पंद्रह हेक्टर।
पंद्रह हेक्टर का है।
हाँ।
और तीन सौ किस कितने के हिसाब से आपने एस्टिमेट किया?
रोजी से रोजी से दिए।
रोजी किस हिसाब से दिया?
हाँ।
क्या इसका उसका आपका एस्टिमेट उसके पास आपके पास एस्टिमेट किस हिसाब से है? मस्टर बना हुआ है?
हाँ।
बैंक थ्रू पेमेंट हुआ?
बैंक थ्रू हुआ।
सारा का सारा बैंक थ्रू पेमेंट हुआ?
बिल्कुल हाँ।
Okay, thank you.
MNS NEWS LIVE की खबरें देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से MNS Hindi ऐप download करें और इस channel को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।